इसके बाद चलिए बात कर लेते हैं वर्क बेंच की। कैटिया के जो वर्क बेंच है उसके लिए आपको यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करना होता है और ये सारे वर्क बेंच है जिसमें आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके के काम कर सकते हैं। तो इसमें सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला है मैकेनिकल डिज़ाइन। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर नेम सेव करना होगा, जिस भी नाम जिस भी नाम से आपको प्रोडक्ट बनाना है वो आप यहाँ सेव कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये है यूज़र इंटरफेस पार्ट डिज़ाइन का, यानी जो भी आप मैकेनिकल कंपोनेंट या फिर कोई और कंपोनेंट बनाना चाहते हैं वो आप यहाँ पर बना सकते हो। इनमें से आपको कोई भी एक प्लेन सेलेक्ट करना होता है। उसके बाद यहाँ स्केचिंग पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर स्केच बना सकते हैं। सारे टूल्स आपके यहाँ पर आ जाते हैं। और ये देखिए, ये जो बैकग्राउंड है ये ब्लू कलर का है, आप चाहें तो उसको चेंज भी कर सकते हैं। मैं इसको यहाँ से बंद कर रहा हूँ और बंद करने के बाद यहाँ पर आप टूल्स में जाएंगे, then again options में जाएंगे। ऑप्शन में जाने के बाद आप यहाँ पर डिस्प्ले पर क्लिक करोगे और यहाँ पर लास्ट में एक ऑप्शन दिख जाएगा ये विजुअलाइजेशन का। यहाँ से आप बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ वाइट पर, तो देखिए जो बैकग्राउंड कलर है वो पूरा वाइट हो जाएगा। यहाँ पर आपको डेमो दिख रहा होगा, ये कुछ इस तरीके का कलर हो जाएगा यहाँ पर। और अगर आप यहाँ पर ये टिक कर देते हैं ग्रेजुएटेड कलर बैकग्राउंड, तो जो कलर है वो पूरा का पूरा सेम रहेगा। मैं इसको वापस से ब्लू कर रहा हूँ, ये देखिए मैंने वापस से ब्लू कर दिया, तो देखिए पूरा कंप्लीट ये यहाँ पर ब्लू कलर का है। अगर आप यहाँ पर टिक कर देते हैं तो कलर जो है वो धीरे धीरे चेंज हो रहा है, नीचे थोड़ा लाइट ब्लू है और ऊपर डार्क है, तो आप ये भी कर सकते हैं। और इसके अलावा आप कोई और भी कलर चूज़ कर सकते हैं।
Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.